नमस्कार दोस्तों स्वागत है आपका अभियान सिविल सर्फिज में जितनों आज हम देखेंगे समाजकारिक जो कल प्रस्न पत्र हमने दिया था पिछली वीडियो में आपने देखा होगा और इसका पीडियो भी आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा ये पहले पेपर का पूरा आंसर है अब 12 प्रस्न है इसमें जिसमें कुछ 15 अंक के हैं और कुछ 10 अंक के हैं इन सब भी की उत्तर हम देखेंगे ये हिंदी में रहेगा पूरा कारिकरम और भी हमारे कारिकरम चल रहा है जैसे कि UPPCS-PREE के लिए ऑनलाइन प्रोग्राम चल रहा है ऑफ आफ लाइन भी लिख सकते हो उसके लिए WhatsApp नमबर दिया गया है इस पर आप WhatsApp करिए और English वीडियम के लोग जो भी हैं जो जुड़ना चाहते हैं दस लोग हैं अगर पच्चीस लोग हो जाएंगे तो उसके भी आंसर हम शेयर करेंगे तो आज़े शुरू करते हैं पहला जो लोग नए हैं करिपया हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें अगर आपको हमारा कारिक्रम अच्छा लगता है तो लाइक शेयर कमेंट ज़रूर क्या करें प्रस्न संख्या एक है समाज कारी की आउधार है तो लगबग दो धाई सव वर्ड उसमें आ जाते हैं तो आई शुरू करते हैं एलिस चेरी 1926 के अनुसार समाजकारे के अंतरगत वे संपूर्ण एच्छिक प्रयास समाहित हैं जिनका लच्छ जन जरूर्तों की संदूर्ष्ट करना जिनका संबंद सामाजिक संबंदों में से हैं तथा जो वह ज्यानिक ज्यान एवं विद्यों का प्रयोग करते हैं और एक और विचारक हैं फिंक उनके अनुसार के अनुसार समाजगारे का कार्य उन दशाओं का निर्माड करना है या वेक्ती में उन छमताओं का विकास निर्माड करना है जिसमें वो अधित्तम संतोष्प्रत जीवन यापन कर सके हेलेन क्लार्क वो मिड लेंडर ने समाजकारे को ब्यवसाइब सेवा के रूप में परिफाशित किया है। तो यह विफिन परिभाशा हैं समाजगार की जो अधाना है उसको स्प्रस्ट किया गया है। इसका अगला प्राश्ट जो देखेंगे एक कौनों पका हैं उनके अनुसर समाजिक जाल जो होता है, कहा है, इसको समाजकारे को जबकि कुछ विद्वानों के अनुसार या प्रणाली तथा प्रक्रिया है, या एक well-defined process है, British Association of Social Work के अनुसार, यह समाजिक परिवर्तन समस्या, सुल्जाव, एवं समाजी करण को बढ़ावा देती है, अता समाजकारे की कोई एक सरवमान आओधारना नहीं है, संयुक्तरास्ट के अनुसार या विभिन देशों में, अलग-अलग परिस्थितियों में, अलग-अलग रुपों में देखती है, तो विभिन विचारकों के द्वारा समाजकारे क्या है, समाजकारे के छेतर क्या है, यह सारी चीजें बताई समाज कारें के दो प्रमुख अंग है समाजिक सुरक्षा वह समाज सुलहार तो Social Security and Social Reform के बारे में पूछा गया है जिनके निमलखित उद्देश हैं इनके उद्देशों की बारे में हम बात करेंगे पहला तो है समाजिक सुरक्षा लग की सोचल सक्योर्टी और दूसरा है समाज सुधार, सोसल रिफॉर्म, समाज में होने वाले और समाजी के और समाने द्रिश्यों, कृत्यों के प्रति समवैधानिक तथा कानूनी सुरच्छा देना, समाज की रूडवादी परंपराओं में सुधार कर अनुपूलन दाना, तो ये दोनों इसके लक्षे हैं, अता समाजिक सुरच्छा वा समाज सुधार, समाज में निम्न लिखित उद्देशों की प्राक्ति है, तो किये जाते हैं, तो उनके अब्जेक्टिव्स क्या-क्या हैं, उनके बारे में हम देखेंगे, ब्यक्त की अंतरन हिच्छमताओं का जो इंटर्नल कापसिटी होती है, उनका विकास करना, उनके परिवेश में इस प्रकार परिवर्तन करना, कि उसके ब्यक्तिगत यहां समाजिक जीवन में कम से कम समस्याय हो, मिनिमम जो डिफिकल्टीज होती हैं, उनको मिनिमम करने के लिए ये सोसल वर्थ किया जाता है, सम समाज कारे का मुख्य उद्देश यह होता है कि कोई भी जो भी विक्टिम है उसको ऐसी चीजें ट्रेन करना या उसको बताना कि वो सेल्फ डिपेंडेंट हो जाए समाजिक कारे समाजिक विकास हे तो अपेक्षित परिवर्तन करना जैसे स्टैंड अप इंडिया स्किल इंडिया आदि उनको रोजगार उन्नमुक बनाना उनको स्किल्ड बनाना ये समाजिक डेवलप्मेंट करना होता है उपयुक्त विधानों का निर्माड करना जैसे कि सुगम्य भारत योजना स्टैंड एक्ट आदि उपरोख समक्स्त उपायों से समाज शुक शांत सम्रिद्ध को प्राप्त करेगा और रामराज की कल्पना यथा रूप हो सकेगी तो समाज कारे का कारे बहुत ही व्यापक है उसके विभिन कारियों को हमने देख चुका देखा गया है पिछले प्रस अगला प्रसन देखेंगे प्रसन संख्या एक है है भारती परिवेश में समाज कारे के मूले अमानेता हैं कहां तक तर्थ संगत हैं तो इंडियन जो सिने और यह हैं इंडियन कॉंटेक्स्ट में सोशल वर्थ के वेल्यूज और जो उसके ट्रडिशन्स हैं या उसके एजं अपने कुछ मूल्य मानेताएं होती हैं जैसे रीत रीवाज परंपराएं आचार विचार इत्यादी जो कस्तम होते हैं हमारे जो कस्तम होते हैं उनके बारे में हमें देखना है ठीक उसी प्रकार समाजकार की भी कुछ अपनी मूल्य मानेताएं मूल्य और मानेताएं होती ह जो भारती प्रदेश में कितनी तर्थ संगत हैं इसका मुल्यांका निम्निकित बिंदों में के अंतरगत किया जा सकता है तो उसके विविन पॉइंट दिये गया है पहला पॉइंट है ब्यक्ति की प्रकिति इस इध्धान्त के अनुसार प्रतेग ब्यक्ति का अपना अस्तित वेरिफाइड और बहुत अच्छे सोस से बनाया गया है, बहुत अच्छे एक्सपॉर्स तोरा बनाया गया है, जीव प्रभावित करना फिर परियावाण एक दूसरे के इंटरेक्शन से ये चीजें होती है, मनुसे सभावता विवेक्षिल नहीं होता है, वह जन्म से नैतिक वह सामाजिक भी नहीं होता है, यह सभी मुल्य भारती परिज्श में भी समानरूप से दिखाई देती हैं, जिन्हें बहुत पहले से समाशास्त में भी अध्यान किया जाता रहा है, व्यक्तिवों के बीच ब्यक्ति वह समु के बीच तथा समु हों के बीच आपसी संबंद के समाजकारे कैसे डिफाइन करता है, समाजकारे हस्त अच्छेप ना करने की नीद तथा योगिता पर उत्तर दीवता के मानता पर को नहीं मांगता है, सरकार विविन कारिकरमों के माध्यम से सभी को समान आउसर देना चाहिए, जैसे कि वरतमान में क अभी भी यह एक बिजनिस के रूप में डेवलप नहीं हो पाया है, लेकिन इसका एक प्रोसेस होता है, एक साइंटिक स्टडी होती है, सोसल वर्थ की, और उसमें जो होता है, प्रोफेस्नल बनना पड़ता है, प्रावितिक निपूर्टा उसमें होनी चाहिए, पराधारि कुसमायोजन ब्यापतर हैं, जिसमें क्रमिक रूप से सुधार संभौ है, अतह भारती परदेश्च्व में समाजकारे मुल यहों मानेता है, बहुत ही तरसंगत है, इसके द्वारा लोग तंत्र के लक्ष को सफलतम रूप से प्राथ किया जा सकता है, अगला प्रसन देखे परीजिए और सोसल बाथ के अनुसार, ब्यक्ति, समुदाय के कल्यान के लिए चलाए जा रहा है कार्यकर्म ही संगठित रूप से समाजकल्यान है, जबकि संयुत्रास संग ने समाजकल्यान के अध्वाना के संबंद में, किसी एक प्रतिमान को निठारित किया, इसके अनु के ब्रग्यानिक ज्यान वह कुछलता पर आधारीत है तथा जो व्यक्ति को अकेले या समूव में सहाथा प्रदान करती है जिससे सामाजिक व्यक्तिगत संतुष्टी प्राप्त किया जा सके अता इसका व्यापक लक्ष समाज कल्याण को दरसापता है वर्तमान पर्दिश से इसके निमलिखित बदलते प्रत्यों को देखा जा सकता है वर्तमान पर्दिश में इसके जो बिभिन बदलते प्रत्यय हैं उनको कैसे हम देखेंगे आएक देखते है पहला है आव शेष्वादी प्रत्य में से संस्ठागत प्रत्य की ओर ये किATION डवलाप्मेंट हो रहा है SOCIAL WORK का दान के प्रत्ते से & शरव्याबी विप्रक्त की और आज सामाजिक कल्याण की और अता धीरे دीरे सामाज कार में दान-धक्षन्य से समपूर्ण स माजिक समाज कल्याण के सवरूप गहन कर लिया है अभी बहुत सारे ऐसे जो इसको दान दक्षिडाएं या लोगों की सहयता करने का समाज कल्याण समाज कार्य अभ्यास पर गांधी दर्शन की यह देखते हैं वास्तव में भारती समाजकार्य दर्शन पर गांधी दर्शन का आत्रदिक प्रभाव देखने को मिलता है, इन प्रभाव को हम मुख्यतर तीन रूखों में देख सकते हैं, समाजिक दर्शन, राजनीतिक दर्शन और आर्थिक दर्शन, तो समाजिक दर्शन की बात करेंगे, समाजकारे के अंतरगत सेवार्थी की सहाथा इस प्रकार की जात उसको स्किल्ड बनाया जाता है और वो सेल्फ डिपेंडेंट हो सके इसके लिए उसको मोटिवेट किया जाता है सच्छम हो सके गांधी दर्शन भी आप निर्भर बनाने पर अधारित है गांधी जी ने प्रतेक व्यक्ति की गरिमा को मानते थे जिस पर समाज कारवी था उनकी ब्यक्तिकत गरिमा है तो 1932 में हरिजन सेवत संकिय स्थापना की गांधी जी के सत्य और अहिंसा जैसे विचार नाकेवल ब्यक्तिक के लिए बल की समू संदाय वह राष्ट के लिए अनिवार्टत्व हैं गांधी जी के साधन साध्य की पवित्त्ता एक सामाजी क करता है तो आवश्य गुण है गांधी जी का सरवोदय संबंदी विचार भी समाजकार की एक प्रमुक विचारदहारा वह देश से है राम राज भी इनका इसी में आता है आर्थिक दर्शन हम देखेंगे आर्थिक दर्शन में गांधी जी ने ट्रस्टिशिप के सिद्धा जुद्ध दर्शन होता यह कि हे परिवर्दन के आधार पर जो गी अमीर लोग जो उपर के फूजी पति लोग वह अपनी प्स्तुओं को समाज कारे में अपनी जो भी सेवाये हैं वो समाज कार के लिए कर सकें समाज कारे के लिए अत्यंत तर्क संगत है इसके अंतर्गत गांधी जी ने बताया है कि जिन लोगों के पास आवस्यक्ता से अधिक धन है उसे आवस्यक्ता ग्रस्त व्यक्तिकी धरोहर समझें और जरुवत के समय मदद करें। राजनीतिक दर्शन में देखेंगे तो भारती संविधान के नीतनी दिशक्तत्तो में अनुछे 40, 43 और 47, 48 आधी पर गांधी दर्शन का प्रभाव देखने को मिलता है जो समाजकारी दर्शन का प्रमुक आधार है। सभी पक्षों को इसमें इंक्लूड किया गया है। अगला प्रसंद देखेंगे दूसरे का ये ख़व है। भारत में समाजकारे पूर्टा व्यवसाईक छवी धारण नहीं कर सका है। असपस्ट कीजिए तो इसको प्रोफेशनल बिजनेस के रुप में कैसे हम देखते हैं। वेश्टान कंटीज में कैसे इसका काफी विकास हो चुका है। भारत में अभी विकास की संभावना है। 1948 से लेकर आज तक समाजकारे ने भारत में काफी विकास किया परन्त व्यवसाई के मांदनों में वह आज भी पूर्टा सफल नहीं हो सका है। इस बात को समझने के लिए हमें सरपर्थम विकास के गुणों का मुल्यांकन करना आवस्यक है। जिसे हम निमलिकित बिंदों के अंतरगत देख सकते हैं। तो पहले तो हम देखेंगे कि विद्लिस क्या होता है। और समाजकारे को बिवसाय के रूप में हम अभी तक स्थापित क्यों नहीं कर पाएं हैं। उसकी बात करेंगे। क्रमानुसार कमानुसार सिध्धांत इस सिध्धांत के अंुसार अभ्यास करता द्वारा जो भी अनुभव शोध ज्यान प्राप्त करत होता है। उसे समाजकारे में के सिक्षण प्रसिक्षण कारिकरम से जोड़ दिया जाता है। परन्तु अधिक्तम सोध ऐसे हैं जो विदेशों में किये जाते हैं। अता इन्हें भारतिये परिपेक्ष में उतना तर्कसंगत वो व्यवहारिक रूप से नहीं देखा जा सकता है। असनातक के पाठक्रम में इसे शामिल करने की संस्थिती की अवर्तमान में भारत में लगवक सौ से अधिक संस्थानों में समाजकार अध्यन का विच्छा है जैसे कि इगनु टाटा इंस्टूट ऑफ फंडेमेंटल साइंस जो है वहाँ पे टीफ आई यार आधि में यहाँ संगठन किसी बीवसाय के लिए संगठन होना आउस्ट्यप्र भारत में अभी अखिल भारती अस्तर पर कोई मजबूत संगठन सोसल वर्क के लिए नहीं है यह संगठन इंडिन गौंसिल और सोसल वर्क है जो परन्त हुआ वर्स में एक आध बार ही केवल मेटिंग मात्यम के आध से संगोस्थियों के मात्यम से ही चलता है उसकी सक्रियता पूर्ण भारत में नहीं आचार संगीता चुकि भारत में कोई सक्रिय बेवसाइक समितिर्या नहीं है है जैसे की अब कोई भी सोसल एकटेविस्ट है वह अगर आप समाज के लिए कुछ करता है तो उसके लिए एक प्रोफेशनल एथिक्स होनी चाहिए प्रोफेश्णाल उसके लिए जो पेड चीजें हैं वो होनी चाहिए अगर वो कोई कारे करता है सोसाइटी के as a whole तो उसे पेमेंट गवर्मेंट ही दे या तो जो भी जिस भी समाज के लिए वो कारे कर रहा है उनको कुछ फीज देनी चाहिए यह सारी चीजें अभी तक डेवलप नहीं हो समाज कारे को इतिहास को निमलिखित चार चरणों में देखा जा सकता है पहला है औविवेक शिल्दान का यूग सुपात्र निर्धनों की सहायता का यूग समझ्वाय एम नियंत्रन का यूग और लास्ट है आय के अनुरक्षण का यूग इसको हम चार भागों में देखें और अठार सॉन्तालिस तक चौवालिस इसमें देखेंगे एक आई नहीं से चौवालिस लाख चैहजार नौसो साथ पाउंड धन विक्षवरित में खर्च होने लगे तो विक्षवरित आज भी एक समस्या है अभी एक उतर्पदेश में एक टॉपिक काफी चर्चा में है क तो यह जुमला ही लग रहा है तो अब ऐसे देखना आए कि बिरोजगारों के संख्या इतनी ज्यादा है और विच्षा वृत्ती को जो लोग विच्षा वृत्ती में हैं वह किसलिये हैं इसकी बिना जांच किये उनके उनको कारे देने कारे अगर सरकार करती है तो देखते में आत्र चै raise करें 9 21 एलिजाबेट ने इलीजाबेट ने कहा कि इस्मे णिम्लीकित प्रावधान किया गया पहलां पंजी करना वस्याइच है स्वास्ट शरील काम करें भोजन कपड़ा और सुधार gitu मिला आसरीच बच्चे पकपा का यह को सदुदब diff इसके अंतरगात 1832 में शाही आयोग आया जिसकी संसुती के अनुसार बच्चों और स्वस्थ वेक्तियों में विच्छा बृत्तिव आवारापन बढ़ रहा है। इस रिपोर्ट के आधार पर 1944 में अपंग व्यक्ति कानून लाए गया। अगला प्रसंद देखेंगे व्यक्तिक समाज कारे में सेवार्थी करता संबंदों के सिध्धान की चर्चा कीजिए। तो क्लाइंट वर्कर जो रिलेशन है उसके बारे में हम बात करेंगे। हैमिल्टन के अनुसार सेवार्थ से व्यावसाइक संबंद स्थापित करने के लिए आवश्यक है कि कार्यकरता ऐसे पर्यावरण का निर्माण करें जिसमें सेवार्थी को अपनापन की भावना का परिच्छे मिलें। सेवार्थी करता के बीच जो संबंद स्थापित किया जाता है वही सेवार्थी की सहायता का मूला धार है। इसके लिए इनके लिए निमलिखित सिध्धानतों का प्रयोग किया जाता है। पहला है व्यक्तिकरण का सिद्धान प्रते एक व्यक्तिकका व्यक्तित्व उसकी सारीरिक वांसिख छमताँने मुईन उसके वातावन का पलन होता है अलंब व्यक्तिकी अलंगळ विशस्ताय निदान वागचार की प्रत्रिया नहीं जैसे दो बाल अपराधी हैं, अपराधी एक को तथा अपराधी को पिछडी बस्दी को गलत संगत में अपराधी बना, जबकि अपराधी को अमीर परिवेश में एकांत वातावाण में TV सीरियल की वज़े से बना, दोनों के लिए अलग-अलग उप्चार की प्रक्रिया होनी जीए, तो जो भी अपराधी प्रविटियां हैं, अपराधी को ध्यान में रखके हैं, उनके लिए अलग-अलग strategy अपनानी होगी, स्विक्रिति का सिध्धान, या विचार गांधी वाधी दर्शन पर आधारित है, पाप से गिड़ा करो, पापी से नहीं, अत्या सेवार्थी जिस रूप में कार्यकर्ता के पास आया हो, उसे उसी रूप में स्विकार करना चाहिए, उसमें जो प्रिजुडिस होती है, अपना जो पूर्वा ग्रह होता है, उसको हटा करके, एक क्लाइंट को देखना चाहिए, एक वर्कर को, आत्मरिनार का सिध्धान, से ऐसा नहीं है कि किसी ने कुछ गलत कर दिया, और उस वो आपके पास आया है, आप एक सोसल वर्कर हो, तो उसको हीन भावना से देखो, या उसको कोई किसी जाती से है, किसी धर्म से है, या किसी निम्य परिवेश्ट से है, तो उसको उसी रूप में देखना चाहिए, और सम प्रादिक प्रवित्ति में होते हैं, कि अगर उनकी सूचनाएं लीक हो जाएं, तो जो लोग भी उनके कारेकर्ट, जो भी उनको शोशन किये हैं, वो व्यक्ति जो है, गलत स्टेप ले सकता है, सिवार्थी से प्राप सूचना को अत्यंत गोपनी रखना चाहिए, इसे उत सफल व्यावसाइक संबंद स्थापित कर सेवार्थी की सहायता करता, अगला प्रसंद देखेंगे, तीसरे का स, इसके बाद तीन प्रसंद और रहेंगे, वीडियो थोड़ी लंबी होगी, लेकिन जो भी लोग सोसल वर्क सब्जेक्ट रखें हैं, इसको जरूर देखें, व्यक्तिक समाजकार की अधाना असप्रस करते हुए, बलातकार से पीडित एक महिला की सहायता है, तुकार करता दोरा अपनाए गए, चर्णों की व्यक्या कीजिए, तो मनु, एम, देशाई के अनुसार, व्यक्तिक समाजकार ऐसी प्रक्रिया है, जो नौकेवल व्यक्तिक व्यक्तिक की यथा इस्तित के साथ समायोजन अस्थापित करने की अपितु, नए नए अस्तरों पर परिवर्तन चील, उसके समाजिक वातावरण में परिवर्तन में सक्री भागिदारी करने की, व्यक्तिकी छमता में ब्रिक्दि करने की प्रक्रिया है, व्यक्तिक समाजका एक महिला की सहायतार्थ हेत उतार करता अध्यान, निदान, उक्चार जैसे तीन चरणों का उप्योग करेगा तो पहला देखेंगे अध्यान, इसके अंतरगत महिला से जुड़ी समस जानकारी, उसके परियावरण की जानकारी, उसके साथ परिवार के लोगों का व्योहार, समाज का व्योहार का अध्यान करना किया जाता है, निदान, अध्यान के आध्यार पर बलाकार के करणों का पता सामाजी कार्यकरता के रूप में उसकेस को भी दिखा जा सकता है लेकिन उस महिलाओं का कि हत्या की गई है तो हत्या के बाद victim हमें मिलता नहीं तो ऊस पर्तेख्ष और सेवार्त की सीधे सहायता करना या मलठकार के कारण उसके बाहर उसके परिवर्थन परिवार का ब्यवहार और तथा कानमुनी वह मनुपेज्ञानिक सहायता देना अगला प्रसंद देखेंगे एक सेवार्थी की सहायता करते समय इतनी मात्रा में अंत्रन या अन्या रोपन के सिधान को लागू करना उचित है वैक्तिक समाजकारे में सेवार्थी करता संबंध ही सेवार्थी की सहायता में महत्पोन गोमिता नहीं भाते हैं प्रक्षेपन के अंदर अपने पुराने मित्र की छबी को देखना आधी की प्रक्रिया को अंतरन कहते हैं कभी कभी सेवार्थी की सहायता करते समय अंतरन प्रक्रिया को जान गुज कर उत्पन किया जाता है जिससे सेवार्थी अपने पूर्व के अनभों आधी को अच्छी तरह से खुलकर ब्यक्त करे जिससे कि उसकी समस्या को जड़ से खत्म किया जा सके परंतु अंतरण की प्रक्रिया केवल सीमित समय के लिए बुद्ध, जानकारी, हेतु अपनाई जाती है तथा उससे कारकरता के प्रतिसंब्यात्मक रूप से तटास्तराना आवश्यक होता है। जिससे समय प्रजातांत्रिक भावना को साकार करने में सक्षम हो सके। अपने लक्ष्यों को प्राप्त कर सके। उदारानात्र बाल अपराधियों का एक समू है। जिसने कई प्रकार के बाल अपराधी, कुछ जगन्य अपराधी तथा कुछ सामाने स्रेडी का पर्यावरण भी अलग-अलग होगा। कुछ उच्च स्रेडी के घरों के होंगे, तथा कुछ अत्यंत निम्लिकित योजना बनाई जाती है। कारिक्रम के निर्धान वो क्रियान्वन में देशन देना, प्रगतिशील कारिक्रमों के नियोजन में सहायता देना, विभिन कारिक्रमों के माध्यम से निर्थित्व का विकास करना, सदस्यों की भागिदारी बढ़ाना, और कारिक्रम को सरलता से जठिलता की और क्रमिक अगला प्रस्ण देखेंगे इसके बाद सिर्फ एक प्रस्ण बचेगा निर्थित्यों के विकास की योगता और सहकारिता से उतनी ही संबंदित है जितनी सामाजिक जितनी कुजडेश के लिए समोहिक अबरीचियों के निर्मार से एक्षा नुसार् दी हुई परिस्धित के अनुसार PRAभावित करना होता है नेता अनुवायी परिस्थिती आपने सदस्यों में से किसी एक कुछ नन कंदेश venal करेंगे परिस्थितियों से आशे किसी सामाने समस्या का समाधान करना तथा लक्ष का अर्थ उप्चार से है निर्तितों के विकास में कारेकर्टा की भूमिका निर्तितों एक द्योमिकी प्रक्रिया है जिससे नेता समू को प्रभावित करता है तथा वही समुह की भावनाओं से प्रभावित भी होता है। इसके अंतरगत सुझाव, आग्रा, प्रभुत्व जैसे तत्व शामिल होते हैं। अच्छा एक कारेकर्ता को निर्टितों के विकास में निमलेखित भूम का अदा होती हैं। उतरदाइटों का निर्वाहन करना, उपरोग्त माध्यम से एक समुह कारिकर्ता समुह के प्रतेक सदस्विक निर्टितों का विकास करता है। ताकि वह अपने जीवन का उप्योग कर सके। ये अंतीप्रश्न है समुह कारीकर्ता की, कारी समाज की आओधारना सपस्ठ करते समाजकार की प्रार्थमिक प्रडाली है जिसका उदेश सामुहिक अनुभव के माध्यम से ब्यक्तिकत सामुहिक वा सामुदाइक समस्याओं का समाधान करना वो समाजिक कार्यकर्ता समाजिक कार्यकर्ता में ब्रिद्धी करना मानसिक रूप से मंदित बालकों के समुह के साथ कार्यकर्ता को समुह कार्यसमाज ऐसे सिध्धानतों का प्रयोग करना होगा जिससे इनकी स्रिजनात्मक शंता में ब्रिद्धी हो सके तथा वह समाज की मुखेधारा से साथ जोड़ सकें इसके लिए कार्यकरता को निम्ज सिधान तो काउप्योग करना चाहिए पहला है उद्देश कर्द कार्यकरता ऑसे संफंध को विक्सित करना होगा जिससे वह करेकर्ता की बातों को समझ सकें निरंदर व्यक्तिकरण का सिध्धान समू के अंदर कुछ ऐसे भी बालक होंगे जो समू के साथ सामंजस से अस्थापित नहीं कर पाते होंगे तो उनके लिए क्या करना है अता निरंतर वैक्तिकरण के माध्यम से उनकी चंता को प्रसाहित करना होता है निर्देशित समू अंतक्रिया का सिध्धान्थ, कारिकर्ता द्वारा मंदित बालकों के समू के विभिन कारिक्रमों को इस प्रकार निर्देशित करना कि उसकी स्रिजन सीलता का विकास हो सके और उनमें आतमिस्वास की भावना जागरित हो सके इन सभी के अलावा प्रजातांतिक नेत्रितों का सिध्धान्त, लचीले कारिकरम, अनुभव का सिध्धान्त, स्वीकृति का सिध्धान्त, आज सभी ऐसे सिध्धान्त हैं, जिससे एक कारिकरता मानसिक रूप से मंदित पालकों के बेक्टितों का विकास कर सके और उनको मु schedule दिया गया है एक जुलाई को और पांच जुलाई के जो टेस्ट होंगे वो पूरी यूनिट से होंगे उसके बाद यही schedule जो है डेट बदल करके गुज़ारी कर दी जाएगी और जो लोग भी offline टेस्ट देना इस नमबर पे आप message कर सकते हैं किसी भी subject के लिए 8802913517 यहां पे नमबर गलत लिख दिया गया है 8802 है 8802913517